नमस्कार, आप देख रहे हैं फर्स्ट बिहार, मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र कुमार। हमारे साथ बातचीत करने के लिए राजद के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी है। मृत्युंजय तिवारी जी से जानेंगे कि पहले संसद भवन का विरोध किया, उद्घाटन होना अट्ठाईस तारीख को, उसमें नहीं जाएंगे। अब नीति आयोग की जो बैठक है उसमें सीएम भी नहीं जाएंगे और डिप्टी सीएम भी नहीं, नहीं जाएंगे। आखिर मोदी जी का इतना विरोध क्यों?
सत्ता में बैठे लोगों की जिम्मेवारी जवाबदेही है कि विपक्ष भी सरकार का अंग होता है और जहां विपक्ष की बात अनसुनी होगी, इसका मतलब है जनता की आवाज़ को दबाने का काम किया जा रहा है। विपक्ष जनता की आवाज़ होती है और जिस तरह से विपक्ष के साथ रवैया केंद्र सरकार का आदरणीय मोदी जी का रहा है, तो सारे विपक्षी पार्टियों ने अब मजबूरन ये फैसला लिया है कि सरकार के ऐसे गलत नीतियों का विरोध पुरजोर तरीके से, जोरदार तरीके से होगा और बहिष्कार किया जाएगा। देखना है कि ये कब तक सत्ता के नशे में ये जुल्म करते हैं।
एक लास्ट क्वेश्चन सर, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष Samrat choudhary का पिछले दिनों बयान आया था कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar घोलटते हैं पलटते हैं, मेमोरी लॉस से पागल साबित करना चाह रहे हैं उनको कि ऐसे व्यक्ति को आप वोट क्यों देंगे, मोदी की कद के समान खड़ा हो रहे हैं सीएम Nitish और उनको पागल साबित करने की कोशिश की जा रही है।
देखिए, ऐसा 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 है, किसी का मेमोरी अगर कोई मैन विदाउट माइंड है, जिसके, जिस आदमी के पास माइंड है ही नहीं, वो कुछ भी बोल सकता है। तो जो लोग, अरे ये क्या बोलेंगे नहीं बोलेंगे, ये लोग तो कल तक नतमस्तक थे, घुलट घुलट कर आदरणीय Nitish Kumar जी के चरण वंदना कर रहे थे।
गोल्टासन पोल्टासन बोलते हैं।
ये अभी आठ महीना नौ महीना पहले देखिए ना बीजेपी के क्या हाल था, और अभी बात बना रहे हैं। इसलिए तो हमने उस दिन भी कहा था कि बिहार में अब मानसिक रूप से बीमार लोगों के इलाज की उचित व्यवस्था कोइलवर में ही Tejashwi यादव जी ने की है। अगर किसी का दिमाग गड़बड़ा रहा है सत्ता जाने के गम में या इस गर्मी में, तो उनका इलाज सरकारी खर्च पर फ्री में बिहार सरकार कराएगी। आदरणीय Nitish Kumar जी से जो इनके आका हैं, आदरणीय नरेंद्र मोदी जी तो मुकाबला ही नहीं कर पाएंगे। तो ये सब किस खेत के मूली हैं जो Nitish Kumar जी के चरण वंदना में शरणागत थे आदरणीय Nitish Kumar जी के पास। यही बीजेपी तीन दशकों से तो हिम्मत नहीं हुई बिहार में लड़ाई लड़ लें। अब जो लोग इस तरह का ज्ञान या इस तरह का बयान दे रहे हैं, उनसे पूछिए, उनको बताना चाहिए कि बीजेपी शरणागत क्यों थी आदरणीय Nitish Kumar जी के सामने। आदरणीय Nitish Kumar जी का व्यक्तित्व इतना प्रभावशाली है, इतना बड़ा है कि उनके ऊपर बयान देने के लिए, उनके ऊपर सवाल खड़े करने के लिए वैसा पात्र चाहिए। इन सब पर क्या नोटिस लेना है।
ये हमारे साथ बातचीत कर रहे थे राजद के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी, जो तमाम सवालों का जवाब दिया। तमाम खबरों के साथ आप बने रहे। फर्स्ट बिहार से शैलेंद्र कुमार।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं, हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.
बायोम जो है मेडिकल प्रिपरेशन का एकमात्र संस्थान जहां है complete digital classrooms, video lectures, student tracking system, library facility and 100% result oriented rankers batch.
Biome Hinoo एवं नगरा टोली रांची।